नमस्कार। राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों के व्यवसाय draftsman civil के फर्स्ट ईयर के टॉपिक Carpentry Joints के ऊपर आज हम चर्चा करेंगे। मेरा नाम है मुबशिर अली सिद्दीकी, अनुदेशक draftsman civil, राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान ऊंचाहार रायबरेली से। आज के इस प्रशिक्षण में सबसे पहले हम जानेंगे कि Carpentry Joints क्या होते हैं और उसमें प्रयुक्त होने वाले तकनीकी शब्दों के बारे में जानेंगे। फिर कितने प्रकार के हमारे Carpentry Joints होते हैं उनके बारे में हम जानेंगे। शुरुआत करते हैं सबसे पहले Carpentry Joints से। किसे कहते हैं Carpentry Joints? देखिए, जॉइनरी वुड वर्किंग का वह हिस्सा है जिसमें विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए लकड़ी के अलग-अलग भागों को जोड़ा जाता है। क्या है? जॉइनरी वुड वर्किंग का वह हिस्सा है जिसमें विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए लकड़ी के अलग-अलग भागों को जोड़ा जाता है। जैसे हमारी आवश्यकता क्या हो सकती है, कुर्सी हो गई, मेज हो गई, डाइनिंग टेबल वगैरह हो गई, कोई भी लकड़ी का आइटम हो गया, दरवाजे हो गए, खिड़की वगैरह हो गई, उनको आपस में बनाने के लिए उन्हें जोड़ना पड़ता है। तो जॉइनरी वुड वर्किंग का वह हिस्सा है जिसमें विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए लकड़ी के अलग-अलग भागों को जोड़ा जाता है। तो ये थे हमारे Carpentry Joints. अब जानेंगे कि हमारे कौन-कौन से तकनीकी शब्द इसमें यूज होते हैं। सबसे पहले आता है हमारा चैम्फरिंग। क्या है चैम्फरिंग? चैम्फरिंग किसे कहते हैं? लकड़ी के तीखे किनारों को रंदा कर, क्या कर, रंदा कर गोल बनाना चैम्फरिंग कहलाता है। जो हमारे एजेस होते हैं लकड़ी के वो काफ़ी शार्प होते हैं, उन शार्प को रंदा कर गोल बनाना चैम्फरिंग कहलाता है। कितने एंगल पे इसे किया जाता है? 45 अंश के कोण पर इसे गोल किया जाता है। अगला हमारा टर्म है सॉइंग। सॉ का मतलब ही होता है आरी। तो आरी के द्वारा क्या का, काटना, अगर कोई चीज़ को काटेंगे तो कहलाएगा सॉइंग। तो या आरी की सहायता से लकड़ी को काटने की कला है। आरी की सहायता से लकड़ी को काटने की कला क्या कहलाती है? सॉइंग कहलाती है। अगला हमारा जो टेक्निकल टर्म है वो है शूटिंग। ये क्या चीज़ है इसे जानते हैं। ये लकड़ी के टुकड़ों को सीधे तथा वर्गाकार फलक बनाकर सुसज्जित करने की कला है। लकड़ी के टुकड़ों को सीधे तथा वर्गाकार फलक बनाकर सुसज्जित करने की कला हमारी कहलाती है शूटिंग। अगला हमारा जो टर्म है वो है प्लानिंग या रंदा करना। आप जानते हैं लकड़ी की जो सरफेस होती है वो रफ होती है, उस रफ को प्लेन करने के लिए उस पर रंदा किया जाता है और रंदा करना ही क्या कहलाता है हमारा? प्लानिंग कहलाता है। लकड़ी को रंदे से समतल करने की क्रिया रंदा करना कहलाता है। तो ये हो गया हमारा प्लानिंग। अगला हमारा टर्म है वो है माइटरिंग।
क्या है? माइटरिंग। माइटरिंग क्या है? लकड़ी के दो अवयवों को किसी कोण पर जोड़ने की क्रिया क्रिया माइटरिंग कहलाती है। लकड़ी के दो अवयव हैं, उन्हें किसी भी एंगल पे जोड़ने की जो क्रिया है वो क्या कहलाएगी? हमारी माइटरिंग। एक मान लीजिए मेंबर ये है, दूसरा मेंबर ये है, इसे किसी भी एंगल पे जोड़ने की क्रिया आपकी क्या कहलाएगी? माइटरिंग। अगला टर्म है हमारा मोल्डिंग यानी गढ़ाई करना। ये क्या है? लकड़ी की सुंदरता बढ़ाने के लिए। क्या बढ़ाने के लिए? सुंदरता बढ़ाने के लिए वांछित आकृति देने की क्रिया लकड़ी की गढ़ाई करना कहलाता है। लकड़ी की सुंदरता बढ़ाने के लिए वांछित आकृति देने की क्रिया गढ़ाई करना कहलाता है या मोल्डिंग कहलाता है। अगला हमारा टर्म है रिवेटिंग। रिवेटिंग रिवेटिंग क्या होता है? लकड़ी कार्य के एक अवयव में दूसरा अवयव लगाने के लिए प्रथम अवयव के किनारे समानांतर आयताकार पेड़ी काटना, पताम काटना रिवेटिंग कहलाता है। जब किसी एक मेंबर को दूसरे मेंबर से जोड़ने के लिए पहले मेंबर पर उसकी लंबाई के अनुरूप समानांतर एक पताम काटी जाती, पेड़ी काटी जाती है, तो उसे कहा जाता है रिवेटिंग। अगला हमारा टर्म है आवासन या फिर हाउसिंग। ये क्या चीज़ होती है? लकड़ी के एक अवयव में दूसरा अवयव लगाने के लिए प्रथम अवयव में खांचा काटने की क्रिया, खांचा काटने की क्रिया हाउसिंग या आवासन कहलाती है। इसी प्रकार से हमारा अगला टर्म है ग्रूव या खांचा। ये क्या है? लकड़ी के किसी अवयव में बनाई गई झीरी खांचा कहलाती है। झीरी ये बनाई जा रही है उसमें किसी भी दूसरे मेंबर को जोड़ने के लिए, तो जो झीरी बनाई जा रही है वो कहला रही है हमारी ग्रूव या खांचा, और इसको बनाने की क्रिया क्या कहला रही है? हाउसिंग। दोनों में अंतर ये है, ग्रूव और हाउसिंग में। हाउसिंग हमारी क्रिया है और ग्रूव खांचों को कह रहे हैं। अगला है हमारा टर्म स्टडिंग यानी गुटके लगाना। ये क्या है? लकड़ी के तख्ते आदि दीवार में लगाने के लिए पहले दीवार में छोटे-छोटे गुटके लगाने की क्रिया स्टडिंग कहलाती है। कोई भी लकड़ी का पैनल अगर दीवार में लगाएंगे तो उसे समतल रहने के लिए उसमें लकड़ी के गुटके लगाए जाते हैं उसे फिक्स करने के लिए। तो लकड़ी के गुटके लगाना हमारा क्या कहलाता है? स्टडिंग कहलाता है। अगला हमारा टर्म है बीड।
ये क्या चीज़ है? लकड़ी के कोने या सतह पर गोल या अर्धवृत्ताकार आकृति गढ़ना बीड कहलाता है। लकड़ी के कोने या सतह पर गोल या अर्धवृत्ताकार आकृति गढ़ना बीड कहलाता है। इसी प्रकार से बैटन को समझते हैं। बैटन किसे कहते हैं? लकड़ी के जोड़ पर, लकड़ी के कहाँ पर? जोड़ पर। कम चौड़ी कम चौड़ी लगाई जाने वाली लकड़ी की पट्टी बैटन कहलाती है। जो जोड़ होते हैं लकड़ी के, उनको सपोर्ट करने के लिए कम चौड़ी लकड़ी की पट्टी लगाई जाती है, जिसे क्या कहा जाता है? बैटन कहा जाता है। तो ये थे हमारे टेक्निकल टर्म। अब जानेंगे उसके जॉइंट्स कितने प्रकार के होते हैं, Carpentry Joints कितने प्रकार के होते हैं। तो जोड़ के भागों के आपस में संयोजन के आधार पर सभी तरह के जोड़ों को निम्नलिखित तरीके से वर्गीकृत किया गया है। सबसे पहला जो हमारा जॉइंट आ रहा है वो है लैप जॉइंट। लैप जॉइंट। उसके बाद हम जानेंगे बट जॉइंट क्या होता है, फिर मोल्टाइज एंड टेनन जॉइंट, उसके बाद ब्राइडल जॉइंट और फिर डोवटेल जॉइंट। इन सबके अपने भी खुद के कुछ वर्गीकरण हैं, उनके सबके बारे में विस्तृत रूप से हम लोग जानेंगे। शुरुआत करते हैं सबसे पहले लैप जॉइंट से। देखिए, लैप का मतलब ही होता है एक के ऊपर एक चढ़ाव। तो लैप जॉइंट कैसे होते हैं? इस जोड़ के तहत जोड़े जाने वाले दो भाग एक दूसरे के ऊपर चढ़े हुए रखे जाते हैं। चढ़ाव जोड़ के तहत निम्नलिखित जोड़ शामिल हैं। अब जैसे मान लीजिए एक मेंबर हमारा ये है, दूसरा मेंबर ये है। जब इसके ऊपर कोई लैप आ रहा होगा, इसके ऊपर चढ़ाव आ रहा होगा, तो वो कहलाएगा हमारा लैप जॉइंट। तो इसके भी कई प्रकार हैं। पहला है हमारा T lap joint. T lap joint किस प्रकार का होता है ये डायग्राम से समझते हैं। फर्स्ट मेंबर आपका ये है, सेकंड मेंबर आपका ये है। आप देख रहे होंगे कि पहले मेंबर पे यहाँ पे खांचा काटा गया है, ग्रूव काटा गया है, और दूसरे में इसके सेंटर में। और जब एक दूसरे के ऊपर लैप करते हुए इसे रखा जाता है तो ये टी शेप की आकृति बना रहा है। तो टी शेप की आकृति बना रहा है तो ये हो गया हमारा टी लैप जॉइंट। इसका प्रयोग कहाँ हो रहा है? दरवाजे और गाड़ियों के फ्रेम बनाने में किया जाता है। दरवाजे और खिड़कियों के फ्रेम बनाने में किया जाता है। अगला हमारा लैप जॉइंट है वो है कॉर्नर लैप जॉइंट। इसका उपयोग भी फ्रेम बनाने में किया जाता है। और जैसा इसका नाम है वैसे ही आप समझ सकते हैं, कॉर्नर है तो कॉर्नर किनारे के ऊपर इसका जोड़ आएगा। पहला मेंबर हमारा ये आया, दूसरा मेंबर ये है, दोनों में अपोजिट डायरेक्शन में ग्रूव काटे गए हैं और एक दूसरे के ऊपर लैप करते हुए रखा गया है। इसे हाफ लैप जॉइंट भी कहा जाता है। तो जब कॉर्नर के ऊपर कोई चढ़ाव जोड़ आएगा तो उसे कहा जाएगा कोना चढ़ाव जोड़ या कॉर्नर लैप जॉइंट।
इसी प्रकार से डोवटेल लैप जॉइंट होता है, ये भी लैप जॉइंट का प्रकार है। इसे हिंदी में कपोत पुच्छ चढ़ाव जोड़ कहते हैं। किस प्रकार का होता है? इस जोड़ के एक भाग पर आधी मोटाई में डोवटेल, आधी मोटाई में डोवटेल और दूसरे भाग पर आधी मोटाई में पहले की माप का डोवटेल खांचा बनाया जाता है। डायग्राम से क्लियरली समझते हैं। First member, second member, first member में आपका ये डोवटेल बनाया गया। डोवटेल कुछ नहीं है, सिर्फ एक प्रकार का खांचा बनाया जाता है जिसको हम लोग 90 डिग्री के कोण पर ना बना करके किसी एंगल पे बनाते हैं। तो ये एंगल पे हमारा ये टेल बनाई गई, पूंछ बनाई गई और इसी का खांचा इसमें काटा गया। तो जब इस तरह की पूंछ और खांचा बनाया जाता है तो वो कहलाता है डोवटेल लैप जॉइंट। लैप क्यों हो रहा है? क्योंकि इसके ऊपर चढ़ाव आ रहा है तो हो गया लैप जॉइंट। तो ये कहलाएगा हमारा डोवटेल लैप जॉइंट। अगला है हमारा रिबेट जॉइंट यानी पताम जोड़। इसमें आप देखिए, इसमें रंदे की सहायता से दोनों भागों में रेशों की दिशा में समान पताम काटे जाते हैं। दोनों भागों में रेशों की दिशा में समान पताम काटे जाते हैं। डायग्राम से समझिए। First member, second member. First member में इसकी हाफ विड्थ में मोटाई में एक सीधी सीधी पेड़ी काटी गई या पताम काटी गई या रिबेट काटी गई और सेकंड मेंबर को उसके ऊपर ला करके चिपका दिया गया इस तरीके से। ये आपका जॉइंट बन रहा है। इस तरीके से इसे गोंद या कील की सहायता से जोड़ दिया गया। तो इस तरीके के जब आपके जोड़ बनेंगे जिसमें पताम बनेगी तो वो कहलाएंगे रिबेट लैप जॉइंट या रिबेट जॉइंट। अगला है हमारा क्रॉस लैप जॉइंट, क्रॉस चढ़ाव जोड़, इसे क्रॉस हाफ लैप जॉइंट भी कहते हैं। क्रॉस कर रहा है तो क्रॉस लैप जॉइंट होगा। फर्स्ट मेंबर हमारा ये है, सेकंड मेंबर ये है, दोनों के हाथ सेंटर में ये ग्रूव काटे गए और इन ग्रूव को काटने के बाद इस तरीके से इसे जोड़ दिया गया। तो ये एक क्रॉस के रूप में बन रहा है, तो ये हो गया हमारा क्रॉस लैप जॉइंट। अगला है हमारा बेवल लैप जॉइंट। ये क्या है? टी जोड़ की तरह ही होता है, परंतु इसके भाग 90 अंश के कोण पर ना होकर किसी अन्य कोण पर बने होते हैं। 90 अंश के अलावा किसी अन्य कोण से जुड़े होते हैं। डायग्राम से समझते हैं। पहला मेंबर हमारा ये है, सेकंड मेंबर ये है। इसका जो लैप निकालने के लिए जोड़ दिया गया है ये 90 डिग्री पे ना निकल के किसी एंगल पे है, ये किसी एंगल पे है और इसी प्रकार से इसके अपोजिट डायरेक्शन में भी इसी प्रकार का एंगल दिया गया है और दोनों को जब जोड़ रहे हैं तो ये आपका जोड़ बन के आ रहा है। तो जब 90 अंश के अलावा कोई अन्य कोण का जोड़ बनेगा तो वो कहलाएगा हमारा बेवल लैप जॉइंट।
तो ये थे कुछ प्रकार लैप जॉइंट के। अब जानेंगे कि बट जॉइंट क्या होता है और उसके प्रकार के बारे में जानेंगे। तो बट जॉइंट जानते हैं क्या होता है? बट जॉइंट यानी टक्कर जोड़। इस प्रकार के जोड़ों में एक भाग का सिरा दूसरे भाग के सिरे से सटाकर जोड़ा जाता है। टक्कर हो रही है, ये सिरा हमारा, ये सिरा हमारा, दोनों को आपस में सटाकर जोड़ा जा रहा है, तो ये कहलाएगा हमारा बट जॉइंट या टक्कर जोड़ कहलाएगा। कितने प्रकार के होते हैं उसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले आता है हमारा डोव टेल पिन जॉइंट। इसमें लकड़ी की पिनों का उपयोग किया जाता है। किस प्रकार से होती हैं डायग्राम में समझते हैं। फर्स्ट मेंबर हमारा ये है, सेकंड मेंबर हमारा ये है। एक मेंबर में आपके ये जो पिनें बना रहे हैं, ये यहाँ पे पिन बनाई जा रही हैं और पहले मेंबर में इस पिन के लिए खांचे बनाए गए हैं और इन्हें आपस में सटा करके जोड़ दिया जाता है। इस पिन को इस खांचों में डाल दिया जाएगा और गोंद या गोंद की सहायता से जोड़ दिया जाएगा। तो इस प्रकार की जब पिनों का प्रयोग किया जाएगा, लकड़ी के पिनों का, तो कहलाएगा डोवटेल पिन जॉइंट। अगला है सीधा या सरल किनार जोड़, straight and plane edge joint. नाम से ही सिंपल लग रहा है। इस प्रकार के जोड़ को तैयार करने के लिए जोड़े जाने वाले दोनों भागों को एक साथ वाइस में बांधकर रंधे से समतल किया जाता है, फिर किनारों पर गोंद लगाकर चिपका दिया जाता है। इस प्रकार के जोड़ को तैयार करने के लिए जोड़े जाने वाले दोनों भागों को एक साथ वाइस में बांधकर रंधे से समतल किया जाता है, फिर किनारों पर गोंद लगा करके चिपका दिया जाता है। डायग्राम से क्लियरली समझते हैं इसे। ये आपका पहला मेंबर है, ये दूसरा मेंबर है, बीच में ये जॉइंट है, बीच में ये जॉइंट है। अब इसे, ये वाइस है हमारी, क्या है वाइस, वाइस की सहायता से दोनों को बांधा गया और गोंद की सहायता से इसे चिपका दिया गया। तो इस तरीके से जब कोई जोड़ बनेगा तो कहलाएगा हमारा straight and plane edge joint, सीधा या सरल किनार जोड़। ये बट जॉइंट का प्रकार था। अगला जो हमारा बट जॉइंट है वो है मीटर जॉइंट या कलची जोड़। ये किस प्रकार का होता है जानते हैं? इस जोड़ में दो भागों को आपस में 90 अंश या किसी अन्य कोण पर जोड़ा जाता है। 90 अंश या किसी अन्य कोण पर जोड़ा जाता है और प्रत्येक भाग को जोड़ के आधे जोड़ पर जोड़ा जाता है। डायग्राम से क्लियरली समझते हैं इसे। फर्स्ट मेंबर हमारा ये, सेकंड मेंबर ये है। दोनों को टेपर नुमा इस तरीके से खांचा बना दिया गया दोनों मेंबर में, यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं, और दोनों को इस की की सहायता से जोड़ दिया गया। तो इस प्रकार के जो जोड़ बनते हैं वो कहलाते हैं हमारे मीटर बट जॉइंट।
अगला है हमारा टंग एंड ग्रूव जॉइंट, जीभी और खांचा जोड़। किस प्रकार का जोड़ है? इस जोड़ के लिए एक भाग में लंबा खांचा ग्रूव और दूसरे भाग में लंबी जीभ टंग बनाई जाती है। एक भाग में लंबा खांचा ग्रूव बनाया गया और दूसरे भाग में ये टंग बनाई गई। ये क्या है आपकी? टंग है। और ये ये है हमारा ग्रूव, ये हमारा सेकंड मेंबर हो गया। अब इस तरीके से जब कोई जोड़ बनाया जाएगा, इस ग्रूव में इस टंग को दे दिया जाएगा, लगा दिया जाएगा, तो ऐसे जोड़ जब बनेंगे तो कहलाएंगे हमारे टंग एंड ग्रूव जॉइंट, जो कि एक बट जॉइंट का प्रकार है, क्योंकि इसमें सीधे टक्कर जोड़ बन रही है। तो ये थे बट जॉइंट के प्रकार। अगला है हमारा mortise and tenon joint. Mortise and tenon joint, जिसे साल और चूल जोड़ भी कहते हैं। देखिए, जुड़ाई के काम में साल और चूल जोड़ का सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है। सबसे ज़्यादा उपयोग किसका किया जा रहा है? मोर्टाइज एंड टेनन जॉइंट का। इसमें एक टुकड़े में आयताकार खांचा या ग्रूव काटा जाता है। एक मेंबर में आप ग्रूव काटेंगे जिसे क्या कहा जाएगा? मोर्टाइज कहा जाएगा। और दूसरे टुकड़े में खांचे का आकार का इसमें फिट होने वाला उभरा भाग बनाया जाएगा जिसे क्या कहा जाएगा? टेनन कहा जाएगा। जिसमें ग्रूव काटेंगे वो कहलाएगा मोर्टाइज, और जिसमें उभरा हुआ भाग बनाएंगे जो उसमें सेट होने के लिए होगा उसे कहा जाएगा टेनन। ये हमारा ग्रूव काटा गया, तो ये क्या है? ग्रूव काटा गया, जिसे क्या कहा गया? मोर्टाइज कहा गया। ये उभरा हुआ भाग बनाया गया जिसे टेनन कहा गया। तो इस प्रकार के जो जोड़ बनते हैं वो होते हैं मोर्टाइज एंड टेनन जॉइंट। इसके भी कुछ प्रकार हैं, उसके बारे में जानते हैं। सबसे पहला आता है हमारा ब्लाइंड और stub mortise and tenon joint, बंद साल और चूल जोड़। किस तरीके का होता है? इसमें चूल साल के भीतर लकड़ी के आर पार ना होकर, आर पार ना होकर कुछ गहराई तक ही बनाई जाती है, ताकि चूल साल में ठीक तरह से फिट हो सके। मतलब आपका टेनन जो है वो आपका ज़्यादा गहराई तक ना जा करके कुछ दूर ही तक जाता है, तो इस प्रकार के जो आपके जॉइंट कहलाते हैं वो बंद साल और चूल जोड़ कहलाते हैं। अगला है through single mortise and tenon joint, are पार एकल साल और चूल जोड़। जैसा नाम वैसा काम, पूरा आर पार जा रहा है तो इसलिए यह कहलाएगा आपका through single mortise and tenon joint. अगला है हमारा divided mortise mortise and tenon joint, विभाजित साल और चूल जोड़। जब एक से अधिक मोर्टाइज में बांट दिया जाएगा जॉइंट को तो वो कहलाएगा विभाजित साल और चूल जोड़। डायग्राम से आप समझ सकते हैं, फर्स्ट मेंबर सेकंड मेंबर दोनों में दो मोर्टाइज दो टेनन है, तो ये कहलाएगा हमारा divided mortise and tenon joint.
अगला है grooved mortise mortise and tenon joint, खांचेदार साल और चूल जोड़। जब आपका मोर्टाइज के साथ साथ ग्रूव भी काटा जाएगा तो वो कहलाएगा हमारा खांचेदार साल और चूल जोड़। इसमें आप क्लियरली देख सकते हैं, इसमें ये मोर्टाइज है और ये ग्रूव काटा गया है। तो इस तरह के जब आपके जॉइंट बनेंगे तो वो कहलाएंगे grooved mortise and tenon joint. एक है one sided mortise and tenon joint, एक तरफा साल और चूल जोड़। कभी कभी ऐसी आवश्यकता पड़ती है सिर्फ एक एक तरफ हमें टेनन बनाना पड़ेगा, तो ऐसे क्या कहलाएंगे, one sided mortise and tenon joint. अगला है haunched mortise and tenon joint, बगल साल और चूल जोड़। इसमें चूल की चौड़ाई लगभग एक तिहाई कम कर दी जाती है, चूल की चौड़ाई लगभग एक तिहाई कम कर दी जाती है और इसी चूल के आकार की साल बनाई जाती है जिसमें चूल को फिट किया जा सके। आप डायग्राम से क्लियरली समझ सकते हैं कि फर्स्ट मेंबर है, सेकंड मेंबर है। इसकी जो ये है एक एल टाइप का इसका आकार दिया जाता है जिसे उसी तरह के खांचा बनाया जाता है। तो इस प्रकार के अगर जब आपके जॉइंट बनेंगे वो कहलाएंगे बगल साल और चूल जोड़, haunched mortise and tenon joint. तो ये तो कुछ प्रकार मोर्टाइज एंड टेनन जॉइंट के। अगला है हमारा ब्राइडल जॉइंट या दुभीजी जोड़। ये कैसा होता है, खुले, यह जोड़ खुले साल और चूल जोड़ के नाम से भी जाना जाता है, open mortise and tenon joint के नाम से भी जाना जाता है। इन जोड़ों का उपयोग वहां किया जाता है जहां जुड़ने वाले टुकड़ों का परिच्छेद वर्गाकार या लगभग वर्गाकार हो और जहां सूल व चूल जोड़ लगाना ठीक नहीं हो। इसके भी कुछ टाइप हैं, उसके बारे में जानेंगे। पहला है हमारा टी ब्राइडल जॉइंट। देखिए ये open mortise and tenon joint होता है। तो देखिए ये यहाँ पे मोर्टाइज इसका ओपन है और बाकी सेम वही चीज़ें हैं और इसमें यहाँ पे ग्रूव काटा गया जैसे इस प्रकार से जोड़ दिया गया। टी आकृति ले रहा है इसलिए टी ब्राइडल जॉइंट हो गया। स्टॉप्ड ब्राइडल जॉइंट, बंद दुभीजी जोड़, इसमें फुल लेंथ तक ना ले जा करके हाफ लेंथ तक, ये देख रहे हैं यहाँ पे हाफ लेंथ तक इसको बनाया जाता है, तो ये कहलाता है हमारा बंद दुभीजी जोड़ या स्टॉप्ड ब्राइडल जॉइंट। और यही चीज़ अगर कॉर्नर के ऊपर बनाई जाए, यही चीज़ अगर कॉर्नर के ऊपर बनाई जाए तो कहलाएगा कॉर्नर ब्राइडल जॉइंट। यह जोड़ उपयोग फ्रेम के कोने बनाने में किया जाता है। इसके एक भाग में चूल बना होता है और दूसरे भाग के सिरे पर दो जीभों में झीरी बनी होती है जिसे चूल लगाकर 90 अंश पर फिट कर दिया जाता है। डायग्राम से क्लियरली समझ सकते हैं। फर्स्ट मेंबर हमारा ये है, सेकंड मेंबर ये है। देखिए यहाँ पे ये ओपन है, ओपन है इसलिए open mortise and tenon joint के नाम से भी जानते हैं ब्राइडल को। और यहाँ पे मोर्टाइज बना दिया गया और यहाँ पे आपका चूल है, इसे फिट कर दिया जाएगा। कॉर्नर के ऊपर है तो कॉर्नर ब्राइडल जॉइंट।
अगला है dovetail bridle joint. Dovetail bridle joint, इसमें झूरी और चूल दोनों ही डोवटेल आकार की होती हैं। डोवटेल आपको बता ही चुके हैं, कुछ नहीं, ऐसा प्रोजेक्शन जिसको 90 डिग्री पर ना निकाल करके किसी एंगल पर निकाल रहे हैं तो वो हमारा कहलाता है डोवटेल कपोतपुच्छ, और उसका खांचा काटा गया है। इसे जब इस प्रकार से फिट किया जाएगा, यहाँ पे ये देख रहे हैं आप ओपन है, तो इस प्रकार का जब आपका खांचा बनेगा वो कहलाएगा आपका डोवटेल ब्राइडल जॉइंट। इसी प्रकार से एक होता है मीटर ब्राइडल जॉइंट, कलमी दुबीजी जोड़। यह जोड़ फ्रेम के कोनों पर काम आता है। इसके दोनों भाग के सिरों पर कोणों में कटाई की जाती है। एक भाग में दो बीजी के बीच में झीरी और दूसरे भाग में चूल काट दी जाती है। कैसे? यह जोड़ फ्रेम के कोनों पर काम आता है। दोनों भाग के सिरों पर कोणों में कटाई की जाती है। एक भाग में दो जीभों के बीच में झीरी और दूसरे भाग में चूल काट दी जाती है। तो इस प्रकार से डायग्राम में समझते हैं इसे। फर्स्ट मेंबर है, सेकंड मेंबर है। यहाँ पे टेपर नुमा इसे झीरी काटी, ये काटा गया खांचा, यहाँ पे मोल्टाइज बनाया गया। तो इस प्रकार से जब आपके मोल्टाइज वाले जॉइंट बनेंगे, ओपन मोल्टाइज वाले, तो वो कहलाते हैं आपके मीटर ब्राइडल जॉइंट या कलमी कलमी दुबीजी जोड़। तो ये थे कुछ प्रकार आपके ब्राइडल जॉइंट के। अब जानते हैं डोवटेल Joints. डोवटेल Joints ये कैसा होता है? इस जोड़ का भी बहुत उपयोग होता है या लकड़ी के सभी जोड़ों में सबसे मजबूत जोड़ होता है। चित्र के अनुसार वे उभार जिनकी सतह सलामीदार होती है डोवटेल कहलाती है, और वे उभार जिनके सिले सलामीदार होते हैं पिन कहलाते हैं। फिर से एक बार समझते हैं। यह लकड़ी के सभी जोड़ों में सबसे मजबूत जोड़ होता है और वह उभार जिनकी सतह सलामीदार होती है डोवटेल कहलाती है। वह उभार जिनकी सतह सलामीदार होती है, यानी जो ये प्रोजेक्शन वाले होते हैं ये क्या कहलाते हैं, डोवटेल। इससे पहले भी जान चुके हैं। और उसके बाद वे उभार जिनके सिरे सलामीदार होते हैं वो कहलाती हैं पिन। ये सतह हो गई, ये सिरे हो गए। अब इसे आपस में फिट कर दिया जाता है। तो इस प्रकार के जो जोड़ बनते हैं वो कहलाते हैं हमारे डोवटेल जॉइंट। तो ये थे आज का हमारा प्रशिक्षण, जिसमें हमने जाना कि Carpentry Joints किसे कहते हैं और उसमें प्रयुक्त होने वाले तकनीकी शब्दों के बारे में जाना, जैसे चैम्फरिंग हो गया, प्लेनिंग हो गया, बैटन हो गया, बीड हो गया। तो कुछ तकनीकी शब्दों के बारे में जाना और उसके जॉइंट के प्रकार के बारे में जाना। लैप जॉइंट हो गया जिसके ऊपर चढ़ाव होता है, बट जॉइंट हो गया, टक्कर जोड़ हो गया, मोर्टाइज एंड टेनन जॉइंट हो गया जिसे साल और चूल जोड़ भी कहते हैं, ब्राइडल जॉइंट के बारे में जाना, डोवटेल जॉइंट के बारे में जाना। तो ये था आज का हमारा प्रशिक्षण, उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। इस लेक्चर में जितना भी मटेरियल है वो draftsman civil book Abhishek R G की है, जो एन एस क्यू एफ लेवल पे आधारित है और निमिक बुक द्वारा भी लिया गया है। तो ये था आज का प्रशिक्षण, उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। मिलेंगे आपसे फिर एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।